आज मैं आपको इंफॉर्मेशन दूंगा hematology analyser three part differentiation कौन से तत्वों पर चलता है, मीन्स कौन से प्रिंसिपल पर चलता है। ये है hematology Autoanalyzers Part two और मैं आपसे विनती करता हूँ कि आप पहला पार्ट ज़रूर देखिए और इसके सभी पार्ट भी ज़रूर देखिए और सब्सक्राइब करें। पहले आप थ्री पार्ट सेल Differentiation का मतलब समझ लें। एंड में जो प्रिंट आउट मिलती है उस पर ऐसा रिपोर्ट आता है। इसमें एस सी आर का मतलब है छोटे सेल्स, एम सी आर का मतलब है जो मिडिल साइज के सेल्स होते हैं वो, और एल सी आर का मतलब है जो बड़े साइज के सेल्स होते हैं उनका काउंट। ये देखिए प्रिंट आउट में ऐसा रिपोर्ट मिलता है और जो रिपोर्ट मिलता है उसके यूनिट्स भी अच्छी तरह से जान लें, जैसे कि एरिथ्रोसाइट काउंट और white blood cell count, that is leucocyte count जो भी है वो पर लीटर ब्लड ऐसा आता है। और ये अगर आप काउंटिंग चेम्बर के रिपोर्ट के साथ कंपेयर करें तो यहाँ लाल पेशी, लाल कोशिका का जो नॉर्मल रेंज दिया है वो देखिए। ये सेल आप कैसे रिपोर्ट करते हैं, per cubic millimetre, that means per microlitre. तो ये फ़र्क अच्छी तरह से जान लीजिए। और ये भी देख लीजिए कि सफ़ेद कोशिका means white blood cells counting chamber use करके आप रिपोर्ट जब करते हैं तब वो per cubic millimetre means per microlitre होता है। और आपको ये पता होना चाहिए कि एक हज़ार माइक्रोलीटर एक मिलीमीटर के बराबर होता है और ऑटोमेशन से आप एक लीटर ब्लड का रिपोर्ट देते हैं, बहुतांश जो वैल्यूज़ है उसके।
आपको एग्जामिनेशन में ये प्रश्न होगा कि ये तीन पार्ट वाला हेमेटोलॉजिकल एनालाइजर कौन से तत्व पर मीन्स प्रिंसिपल पर चलता है, तो उसका उत्तर होगा कि ये इम्पेडेंस मेजरमेंट प्रिंसिपल यानी कि तत्व पर चलता है। चलिए देखते हैं अभी कि ये इम्पेडेंस तत्व क्या है। ये एक नंबर के फिगर में आप देखिए, एक वेसल में एक द्राव्य है इलेक्ट्रोलाइट का, उसमें जब भी दो इलेक्ट्रोलाइट्स रखते हैं तो इलेक्ट्रिकल करंट पैदा होता है, वो राइट हैंड साइड के मीटर पर आपको दिख रहा है। अभी आप ये दो नंबर की फिगर देखिए, इसमें ये जो वेसल है उसमें इंसुलेटर यानी कि बाधक डाला है, तो उसके वजह से इलेक्ट्रिकल करंट पूरा बंद हो चुका है, वो दिख रहा है राइट हैंड साइड के मीटर पर। अभी देखिए ये तीन नंबर के फिगर में कि जो बाधक इंसुलेटर था उसको एक छोटा सा होल बनाया गया है, तो उसके वजह से इलेक्ट्रिकल करंट वापस चला आता है, वो दिख रहा है राइट हैंड साइड के मीटर पर। अभी आप देखिए कि चार नंबर के फिगर में जब भी आप रक्त कोशिकाएं that means blood cells डालते हैं और ये जो वेसल दिख रहा है वो पंप से आप जब जोड़ते हैं तो सेल्स लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड में जाने को चालू होते हैं, और जब भी सेल ये जो होल बनाया है ये होल की तरफ से निकलता है तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्रिएट होता है और ग्राफ पर ऐसा राइट हैंड साइड में देखिए ऐसे स्पाइक्स आते हैं, तो हर एक जो स्पाइक है उसकी हाइट और जो साइज है वो सेल से प्रोपोर्शनल होती है। इसका मतलब ये है कि जब भी सेल बड़ी होती है तो बड़े साइज का स्पाइक बनता है और जब भी सेल छोटी होती है तो छोटे साइज का स्पाइक बनता है। तो ये है इम्पेडेंस टेक्नोलॉजी। और आखिर में ऐसी प्रिंट मिलती है जिसमें वाइट ब्लड सेल्स का ग्राफ सबसे ऊपर, बीच में रेड ब्लड सेल्स का ग्राफ और सबसे नीचे प्लेटलेट का ग्राफ मिलता है। और ये देखिए कि सारे ग्राफ और हिस्टोग्राम के सभी वैल्यूज़ प्रिंटेड ऐसे मिलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में है वो नॉर्मल रिपोर्ट है और राइट हैंड साइड में है वो रिपोर्ट है आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया का।